वेलकम टू माई यूटूब चैनल चलिए मैं आज आप लोगों को बताने चल रहा हूँ कि रेलेवे रिक्रूट्मेंट बोर्ड की तरफ से जो वेकंसी आई है बाइस सो छे पोस्ट निकला है इसमें ओपनिंग डेट जो है 6 अक्टूबर है और तथा इंडिंग डेट लाज को फिल करके step by step दिखाऊंगा तरता full notification को आपके सामने दिखाऊंगा और इसको समझाऊंगा भी चलिए मैं इस वीडियो में आप लोगों को यह भी बता देता हूं कि इसमें जो है क्या कराया जाता है क्या नहीं कराया जाता है आप चलिए selection mode पर आ जाते है इसमें क्या होत जाता है जो minimum होता है minimum अर्थात कि आप 50% से ज्यादा अगर आपका है तो आप अपलाई कर सकते हैं जिसने यह जो है पचास परसेंट हाई स्कूल होना चाहिए बाकी 50% ITI का मांक जो है equally जुडता है इसमें आप लोग का ट्रेट देख लिजिए जो डिवीजन वाइस धन ध के बारे में बताए गया जो इसमें के बारे में बताए गया जैसे कि क्या कंडिशन हो सकती है 15 से 24 साल हर जगया अपरेंटिशिप में यही दिया जाता है यह वह टाइम होता है जिसमें अपरेंटिशिप वालों को आप ट्रेनिंग दिया जाता है एक साल की ट्रेनिंग कर सक इसमें जो होता है OBC वालों के लिए भी कुछ Aege का रिलником होता है cht वालो को मिलता है PWD वालो को मिलता है यहां पर हम लोग आ जाते हैं एजूकेशन सेक्षन में जो बताया गया इसमें हाई स्कूल टेन प्लेट्स टू के सिस्टम में होना चाहिए जिसे जो इंटर के इंटर से होता है हैं इंटर भी कर सकते हैं हाई स्कूल होता है वह इससे उस बौर्ट से आप हाई स्कूल पास हो मिनिम्मम 50 पर्शनेट के साथ इसमें जो है आई टीएई काॉंसिल बोर्ट एंसीवीटी एसबी जो है किसी से भी आप आई टीएई कर रखे हों आप जो है इलिजबेल हैं इसमे पूरी जानकारी दोगा इसमें आप लोग देख सकते हैं कि इसमें आगे आप लोग को मैं दिखाता हूं कि आपे जो कितना क्या स्टाइपेंड मिलता है स्टाइपेंड क्या होता है इस सब को मैं बता रहा हूं स्टेप बाई स्टेप स्टाइपेंड का मतलब है कि जो पर ट्रेनिंग कर रहे हैं कुछ सीखेंगे आपको सीखाया जाएगा तो आप कुछ काम भी तो करेंगे वहाँ पर थोड़े ना है कि बस सीखेंगे पुर्टेनेशिप के पूछ चुछ बच्छे पूषते हैं सर स्फू करने से क्या आप लोगगों करने से लिए बताओं लुपको प्सी अरून्ाल्मेंट क्रोंगतः ही हैं जो chỉ कर वहारती हैं इसे लंग कि और समय करन federर से वालों के लिए होता है जिसमें इंडिया.org से कर सकते हैं आप बीटेक वाले हैं या आप जो डिपलोमा वाले हैं तो आप एने टीएस की वेबसाइट पर नेशनल अपरेंटेशिप की वेबसाइट पर जाके रेजिस्टेशन आप लोगों को पहले-पहले करना होगा आप रे आप लोग यहां से कर सकते हैं आप लोगों को उसकी पूरा-पूरा जो है लाग दिया जाता है यानि कि आपको छूट दिया जाता है कुछ दस नमबर 15 नमबर या रिजर्ब बैकेंसी आती है कि आप यहां से आप अपरेंटेशिप कर रहे हैं जैसे कि मैं बात कर ल仗ो की सबसे अगए इस टायम रिए-वे से अपरेंटेशिप करने से रिए-वे में क्या है कि जो अपरेंटेशिप करते है बच्चे उनको करीब 30% आशपास वकिन्सी में रिजर्बेशन दिया जाता है वन handc पता है कि इंडिया में सबसे आदा employment railway देती है आप देखेंगे भेल एचेल जहां भी देखेंगे यहां सब भी 30 से 35,000 कुल employee काम कर रहे हैं तो वेकंसी जो आती है वो नाम मात्र की 200,500 आती है लिकिन रेलेवे में जब वेकंसी आती है तो बंपर वेकंसी आती है एक साल में ए कईखेंगे इसलिए आप बड़े से करें गे तो बड़ी वेकंसी आईगे आपको बड़ा फायदा होगा आप जैसे वी करेंगे कम कम चीध में में Dartmouth आती है तो आप लोगों को उतना जबकि आपकी बार तो आप तो railway में दूसरा system भी लाऊ हो गया पहले क्या है कि रेल्वे में क्या होता था कि जब पहले की बात है जब आप रेल्वे में हुआ करता था कि आप apprenticeship जो है करेंगे तो आप आपको apprenticeship का certificate दे दिया जाएगा आप लेकर चले जाएगे लेकिन आप 2014 में जैसे पहले हुआ करता था कि रेलवे में एक GM अस्तर पर ही apprenticeship होता था लेकि आपको महां पर अपरेंटिशिप का लिए रइस्टर कर लेते थे आप अपरेंटिशिप वाज करिए और फिर अगर वहां पर एंपलाई की जरूरत है तो उन्हीं बच्चों का एक एक GM लिया जाता था और उनको गौवर्मेंट नौकरी में रख लिया जाता था प्रमानेंट नौकरी में रख लिया जाता था लेकिन 2014 में नई गौवर्मेंट आई इन्होंने चेंज कर दिया रूल अपना जो है सोरी तो चेंज कर दिया रूल लेकिन इसके बाद फिर क्या हुआ कि जब आप आपका क्या कहते हैं इसमें 2021 में दूसरा नियम फिर से आ गया इसमें क्या हुआ कि फिर वही नियम लागू कर दिया गया कि अगर आप अपरेंटिसिप कर रहे हैं जी अमस्तर पर होगा सेल दोनों हैं तो इसमें क्या है कि अब पड़े फायदे हैं आप अपरेंटिसिप करेंगे आपको नौकरी मिल जाएगी फिरी नौकरी में बताइए वहां पर कंप्टीशन भी ज्यादा नहीं होता है यहारा भी में ज्यादा हजार बच्चे आपरेंटिसिप कर रहे हैं त नहीं है तो आप उसमें फिल करेंगे आप लोगों को इसके बारे में बताता हूं यह इंटरफेस को अ मैं आप क्ल सब्सक्राइब हो धिसक्तिक करने के लिए फिर आ जाएगा आधार का चाहिगे फिर मतलब माट्स जो इसमोलांची का मोलान है प्रेड है कहीं पर आपका कट अगयरा हो तो आप इसमें फिल कर देंगे नहीं है तो नो माक्स लिख देंगे और डिवीजन कौन साइड डिवीजन तो आप लोगों को इस्टर रेल है तो फिर मैं यंपी आपको इस्टर चूज करना है फिर दिवीजन धनबाद धनपूर आपका यहां ट्रेड आ जाएगा जब आप क्लिक करेंगे तो ट्रेड आ जाएगा जो फिल करेंगे फिर आप यहां से स्टिक को केस डाल देंगे फिर इसके बाद जो है मैंने इसको फिल कर लिया है मैं फिल करके आप लोगों पर इसमें रेजिस्टर पी नीचे क्लिक कर द जब आप इस पर किलिए लॉगिन करेंगे तो आईसा आप लोगे सामने इंटरफेस आ जाएगा इस इंटरफेस में आपका ओल्ड पासओर मागेगा जो आप लोगे एमेल डी पर गया होगा राइस्टेशन और पासओर फिर आप एक नया पासओर्ड इसमें इंटर कर देंग और फिर जो है अपडेट कर देंगे इसको फिर इसमें थोड़ा सर्वर का इसू बता रहा है मैं फिर से ट्राइ करता हूं वेट करिए आप लोग एक सब्सक्राइब हाँ यह देखिए आप लोग जो है मैंने पासवर्ड फिर से क्लिक किया तो वह अपने अप अपलाई हो गया सक्सेस्पूल चेंज लिख रहा है और फिर यहां से आप क्लिक अपने वाला कोड डाल के आप सब्मिट कर देंगे कि सब्मिट कर देंगे ताब लोगों का ऐसे कुछ इंटरफेस आएगा तो आप चाहिए से लिए या फिर नेवर कर दीजिए जो भी आपकी इच्छ है फिर यहां से आप फिल करेंगे सीवी एसी किस बोड से आप हैं बो और फिर यहां आजाएंगे नीचे आपका वर्स काउंसा है फिर आपनों जो है वर्स को सेलेक्ट कर लेंगे आपका हाव स्कूल पास हुए होंगे आप फिर आप लोग यहां पर अपना जो है मार्क सीट नमबर डाल लेंगे सीजी पीए टोटल जो मार्क्स होता है आपका जितना आपका जो जितना आपने आपने किया पाया हुआ उसको फिल कर देंगे टोटल मार्क्स यहां फिल कर देंगे फिर आपका परसेंटेज खुद बखुद वहां जो है ले लेगा वो रिफ्रेस हो जाएगी साइट थोड़ा नीचे हो जा रहा है इस वज़े से यहां पासिंग यह देख लेंगे 2021 का फिर इसमें जो है आप लोग का नेशनल अपरिंशिप ट्रेट जो मतलब एंची बीटी की दोरह जो आप लोगों का कोड मिला है आप कोड फिल कर देंगे फिर आप यहां से चूच कर लेंगे फिर जो है यहां पर आप इंस्टिट्यूट न मिले हैं वो फिल कर देंगे फिर आप नेक्स्ट सेशन में इंटर करके और जो है टोटल मास को लिख देंगे और फिर जो पूडांक रहा है उसको आप लिख देंगे फिर आपका यहां कल्कुलेट होके आजाएगा आपका कितना परसेंट बना है कौन सा ग्रेड है फिर अपलोंका जालोड हो जाएगा पर फेज लड्ड़ हो के आ जाएगा यहाँ पे आपड़ना जो है ऐड्रेस फील कर देंगे क्रॉस बंडिंगे आप कुछ ब्रकार सकते हां रह रहे हैं उसका आप डोनोंका दोनोंाफ सकते हैं एक सृस लगा के जहां प्रेंट लोकेशन है अप घर के यहां से आप photo चूज करेंगे और upload कर देंगे upload प्र click कर दीजियेगा तब ही जाके आप लोगों का यह section जो है upload होगा फिर जो है मैंने जो है यहां से upload कर लिया है और फिर जो है next प्र click करेंगे तो आपका एक जो है दुसरा interface खुल के आ जाएगे आप चूच कर लेंगे अपना सेलेक्ट करकरके और फिर अपलोड कर लेंगे सारे डॉकुमेंट को फिर जो है सेब टू प्रोसेस्ट कर लेंगे फिर जो है आप नेक्स्ट पेस्ट पे जो है आप लोग पहुंच जाएंगे यहां से आप अपना कास्ट साटिप्केट जो इड लिए उसल लोगीशी वाले अपना अपना सब अलग अलग डॉकुमेंट जो है अप लोड कर लेंगे इसको फिर आप अपनोड करके सेप प्रोसेस टू कर देंगे फिन नेक्स डिश्ट आज आएगा पेमेंट का अपेमेंट कर सकते हैं पेमेंट करने के बाद आप जो है पेमेंट करने के बाद आपका जो है अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आए तो आप प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही authentic news के लिए आप मेरा चैनल जो है बार-बार बिजिट करते रहें चलिए धन्यवाद